Hello students, I am Priyanka Poddar from Play Chemistry. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक नया topic, that is carbon dioxide. As we know, carbon dioxide एक गैस है जो नेचुरली फाउंड होती है हमारे एनवायरनमेंट में। हमारे animal, plant, living organism, even human being, सभी के अंदर कुछ कार्बन कंटेंट होता है और कार्बन कंटेंट डिकम्पोज हो जाता है और फिर से नेचर में बैक ये घूमता रहता है। ठीक है, तो इसी तरीके से अब हम समझ सकते हैं कि carbon dioxide क्या है, एक गैस है। गैस कैसी है? C plus O two, मतलब कार्बन और ऑक्सीजन से मिली हुई गैस जो बनाती है that is carbon dioxide. तो carbon dioxide बनती कैसे है? सबसे पहली चीज़ बनती कैसे है? तो ये बनती कैसे है? फॉसिल फ्यूल जैसे कि कोल होता है, ये सब चीज़ में कार्बन का कंटेंट होता है, तो वहाँ से कार्बन आया और ऑक्सीजन कहाँ से आया? एटमॉस्फेयर से। तो दोनों मिलके हमें carbon dioxide गैस देते हैं। तो first of all C plus oxygen is carbon dioxide, carbon plus oxygen is carbon dioxide. तो जैसा कि सेकेंड चीज हम देख रहे हैं, ये रिएक्शन, ये रिएक्शन में पेंटेन दिया हुआ है। ठीक है, तो बेसिकली जब हम एक चैप्टर पढ़ते हैं हाइड्रोकार्बन, मतलब हाइड्रोजन और कार्बन के कॉम्बिनेशन से जो बनी हुई चीजें होती हैं हाइड्रोकार्बन है, और वो हमें कहाँ मिलती है? फ्यूल्स के अंदर। ठीक है, तो उसका जब बर्निंग करवाते हैं, जैसे एलपीजी के अंदर भी फाउंड होता है ये सब चीज़ें, तो उसकी जब बर्निंग ऑक्सीजन के साथ होती है तो वो हमें carbon dioxide भी प्रोवाइड करता है। तो टू मेथड्स हमने यहाँ पे डिस्कस किए। पहला, कार्बन का ऑक्सीजन के साथ कॉम्बिनेशन carbon dioxide देता है, और दूसरा पेंटेन जैसे हाइड्रोकार्बन का ऑक्सीजन के साथ कॉम्बिनेशन भी हमें carbon dioxide देगा। अब सेकेंड चीज़ है कि ये चीज़ हम Labs में कैसे प्रिपेयर करें। तो Labs में प्रिपेयर कैसे करेंगे? तो यहाँ पे हमारे पास होना चाहिए एसिड का एक्शन ऑन कार्बोनेट्स। मतलब क्या, एसिड हम ले रहे हैं यहाँ पे हाइड्रोक्लोरिक एसिड, और उसको हम कार्बोनेट्स मतलब मार्बल चिप्स के ऊपर हम इसको एक्ट करवाएंगे। तो यहाँ मैंने मार्बल चिप्स रखे हैं और यहाँ से मैं डाइल्यूट HCl add करूँगी। तो यहाँ पे मैंने किया किया है CaCO3 को HCl के साथ रिएक्ट करवा दिया, और ये दोनों जब रिएक्ट करेंगे तो ये मुझे देगा calcium chloride, water and carbon dioxide. तो यहाँ पे इन दोनों के रिएक्शन से यहाँ पे जाके ये मेरे पास carbon dioxide गैस कलेक्ट हो जाएगा। तो बेसिकली लैब के अंदर हमने क्या करना है, कार्बोनेट्स और एसिड को आपस में रिएक्ट करा देना है और उससे मुझे मिलेगा carbon dioxide गैस। तो लैब में इस तरीके से हम प्रिपेयर कर देंगे। तो अब हम देख लेते हैं Commercially. Commercially मतलब क्या है कि हम अपना बेनिफिट देख के जहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा carbon dioxide हमें सस्ते में बन सके उस तरीके से प्रिपरेशन मेथड देख रहे हैं। ठीक है, तो Commercially में सबसे पहला प्रोडक्ट हम कहाँ से निकालते हैं, मैन्युफैक्चरर के अमोनिया की मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस से। तो यहाँ पे Commercially हम क्या देखेंगे, carbon dioxide अगर हमें चाहिए तो हम अमोनिया जब बनता है उस टाइम में एज अ बाय प्रोडक्ट उसको ले लेंगे, ठीक है। तो वहाँ से हमें ये Commercially बेनिफिशियल तरीके से मिलेगा, ठीक है। सेकेंड चीज़ है ओवर हीटेड स्टीम। यहाँ पे सेकेंड प्रोसेस क्या है, कार्बन मोनोऑक्साइड या मीथेन गैस को ओवर हीट करना। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड की स्टीमिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, कार्बन मोनोऑक्साइड को जब हमने वाटर के साथ हीट किया तो हमें carbon dioxide मिलता है at commercial scale. Second procedure में क्या है, यहाँ हमने क्या लेना है, मीथेन, और मीथेन को हमने वाटर के साथ स्टीमिंग करनी है जिससे कि मुझे carbon dioxide मिल जाएगा। तो दो तरीके से हो सकता है, क्या या तो मैं मीथेन ले लूं या फिर मैं कार्बन मोनोऑक्साइड ले लूं और उन दोनों की स्टीमिंग कर दूं, तो यहाँ से दोनों ही प्रोसीजर से मुझे carbon dioxide गैस मिल जाएगा। तो इस तरीके से सेकेंड प्रिपरेशन मेथड से भी हम इसे प्रिपेयर कर सकते हैं। तीसरी चीज़ है मैन्युफैक्चर ऑफ लाइम और इथाइल अल्कोहल, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, लाइम स्टोन है, चूना पत्थर है ना, कैल्शियम कार्बोनेट। इसको हमने क्या करना है, डीकम्पोज करना है। जब हम डीकम्पोज करेंगे तो एक तो मुझे लाइम मिल जाएगा और दूसरा मुझे carbon dioxide मिल जाएगा। तो carbon dioxide यहाँ पे क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट को तोड़ने से भी मिल जाएगा। तो थर्ड प्रोसीजर में कैल्शियम कार्बोनेट को तोड़ना है जिससे कि मुझे carbon dioxide गैस मिल जाए। फिर एक और प्रोसीजर है, जैसे हमारे पास ग्लूकोज होता है, फ्रक्टोज होता है, उसको तोड़ना, ठीक है, उसमें भी तो कार्बन होता है, ऑक्सीजन होता है। तो यहाँ से जब वो टूटेगा, ठीक है, एक प्रोडक्ट में कैसे इथाइल अल्कोहल बनेगा और फिर साथ में फिर से मुझे carbon dioxide मिल जाएगा। तो यहाँ पे जैसा कि मुझे पता है कि जाइमेस क्या होता है कि एक एंजाइम होता है, वो एंजाइम क्या करता है, वो फ्रक्टोज को तोड़ देता है और उससे हमें मिलता है एथाइल अल्कोहल। तो अल्कोहल की प्रिपरेशन के मेथड से भी हमें carbon dioxide as a by product मिल जाता है। तो अब हम करने जा रहे हैं chemical properties of carbon dioxide. तो केमिकली हम कैसे इसको रिलेट कर सकते हैं, तो पहली चीज़ है ये है नॉट कंबस्टेबल गैस। तो नॉन कंबस्टेबल मतलब कि इसका जो है वो आग नहीं पकड़ते, ठीक है, इसलिए हम carbon dioxide को फायर एक्सटिंग्विशर में भी यूज करते हैं। पहली चीज़ है इट इज़ नॉट कंबस्टेबल. ऐसा नहीं है कि carbon dioxide है और उसमें क्या है एकदम से आग पकड़ जाए, ठीक है, वो कुछ ही स्पेशल केसेस में कंबस्टेबल हो सकता है जब उसको कोई एक्टिव मेटल मिल जाए, जैसे कि सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, ये बहुत ही एक्टिव मेटल है, तो इसके साथ अगर वो रिएक्ट कर जाए तो ही उसके अंदर कंबस्शन हो सकती है। जैसे कि मैंने एग्जांपल दिया है, मैग्नीशियम और carbon dioxide का कंबस्शन हो गया जिससे MgO और कार्बन बन गया। तो इस तरीके से हम ये चीज़ समझ सकते हैं कि ऐसे नॉर्मली वो कंबस्टेबल नहीं है, बट अगर वो एक्टिव मेटल के साथ आ जाए तभी जाके उसके अंदर कंबस्शन हो सकती है।
सेकेंड चीज है उसकी Solubility, ठीक है। तो Solubility क्या है, वो वैसे क्या है, वो बहुत ही कम सॉल्युबल है इन वाटर, ठीक है। पर आप देखेंगे कि हम जो है कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह पीते हैं, सोडा वाटर पीते हैं, तो उन चीज़ों में क्या होता है, उसमें carbon dioxide ही तो होता है, तो उस केस में वो कैसे सॉल्युबल मिल गया? सॉल्युबल होने का उसका एक तरीका है उसके ऊपर प्रेशर बढ़ाना। तो जब हम प्रेशर इंक्रीज करते हैं तभी जाके वो क्या है, वाटर में सॉल्युबल हो जाता है और कोल्ड ड्रिंक्स या सोडा वाटर के फॉर्म में वो हमें दिखता है। तो अब हम एक carbon dioxide की एक ऐसी प्रॉपर्टी को डिस्कस कर रहे हैं जो हमारे शरीर में रोज ही होती रहती है, ठीक है। तो डेली लाइफ में ये रिएक्शन होता रहता है। क्या है, जैसे carbon dioxide है वो वाटर के साथ रिएक्ट करके डाइबेसिक एसिड बनाता है वीक सा, ठीक है। ये इतना वीक एसिड होता है कि ये टूट के हाइड्रोजन कार्बोनेट या सिंपल कार्बोनेट हमें दे देता है, ठीक है। तो ये हमारे शरीर में क्या कर रहा है, जब भी कोई बाहर से है ना हमारे बॉडी के अंदर एसिड एंटर करता है। अब एसिड कैसे एंटर करता है, जैसे हम कुछ स्पाइसी फूड खाते हैं तो हमारी बॉडी में एसिड क्या है वो क्रिएट हो जाता है। तो इस तरीके से क्या हुआ, हमारी ब्लड स्ट्रीम में जब वो एसिड रिएक्ट करता है इस बेस के साथ, तो जाके वो क्या करता है, न्यूट्रलाइज हो जाता है, ठीक है। हमें पता है ना दोनों एसिड और बेस मिलके जो है वो न्यूट्रलाइज कर देते हैं एक दूसरे को। तो बेसिकली ये हमारी बॉडी के लिए एक बहुत ही अच्छा Buffer Solution है, जिसके वजह से हमारे ब्लड स्ट्रीम का जो पीएच वैल्यू है वो इसको नॉर्मल रेगुलेट करके रखता है, मतलब इसकी वैल्यू जो है वो नॉर्मल रखता है। किस रेंज में, पीएच कितना है, 7.26 और 7.42। जैसा कि मुझे पता है न्यूट्रल वैल्यू क्या होती है 7, और ये उसके आसपास ही हमारे ब्लड स्ट्रीम के पीएच वैल्यू को रेगुलेट करके। अब हम इसको डिस्कस करते हैं इसका रिएक्शन विद लाइम वाटर। तो बेसिकली क्या है, यहाँ पे हमारे पास लाइम वाटर है और carbon dioxide हमने यहाँ से दिया, ठीक है। हम खुद भी carbon dioxide एक्सहेल करते हैं तो हम अपने मुंह से भी इसके अंदर carbon dioxide डाल सकते हैं, ठीक है। तो दो तरीके, नॉर्मल भी और वैसे भी हमें पता है कि हम लोग क्या है carbon dioxide दे रहे हैं। तो इन दोनों का जब रिएक्शन होता है तो यहाँ पे ये चीज़ क्या है, मिल्की हो जाती है। तो लाइम वाटर क्या है, मिल्की हो गया। अब मिल्की वो क्यों हो गया, क्योंकि मुझे पता है कि यहाँ पे ये प्रॉपरली इनसॉल्युबल है, ठीक है, इनसॉल्युबल है, वो मिला नहीं है, जिसके वजह से वो मुझे मिल्की नजर आता है। तो बेसिकली रिएक्शन क्या हुआ है, lime water plus carbon dioxide हमें देता है कैल्शियम कार्बोनेट प्लस वाटर। तो ये जो है बेसिकली क्या है, ये इनसॉल्युबल है।
और इनसॉल्युबल होने के कारण ही ये हमें जो है वो मिल्की नजर आता है, ठीक है। अब क्या है, ये मिल्कीनेस हटाने के लिए हम क्या करते हैं, और carbon dioxide इसमें ऐड कर देते हैं। जब इसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा carbon dioxide ऐड कर देंगे तो क्या होगा, उसकी टर्बिडिटी लॉस हो जाएगी, मतलब उसके अंदर जो सस्पेंशन या मिल्कीनेस दिख रही है वो सेटल हो जाएगी, वो नॉर्मल एकदम प्लेन वाटर दिखेगा, ठीक है, जो कि सॉल्युबल फॉर्म है। अब हम देखते हैं रिएक्शन। तो रिएक्शन में क्या हुआ, lime water plus carbon dioxide, तो हमें मिला कैल्शियम कार्बोनेट प्लस वाटर, जो कि है इनसॉल्युबल फॉर्म में, मतलब कि ये है हमारा मिल्की टाइप का वाटर। अब सेकंड में हमने क्या किया, उसी मिल्की वाटर को, मतलब ये दोनों उठा के यहाँ ले आए और इसमें दोबारा से हमने और carbon dioxide जब ऐड किया तो इसकी मिल्कीनेस गायब होगी, मतलब कि ये प्रॉपरली सॉल्युबल हो गया। और सॉल्युबल होने के बाद वो हमें क्या प्रोडक्ट दे रहा है, कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। तो अब हम बात करने जा रहे हैं carbon dioxide का मेन रोल, है ना। अब क्या होता है, आपने सुना होगा photosynthesis, बेसिक चीज। बेसिक चीज क्या है कि carbon dioxide और वाटर प्लांट्स हमारे लेते हैं सनलाइट की प्रेजेंस में, ठीक है। तो ये तीन चीजें, carbon dioxide, वाटर और सनलाइट, इन तीनों चीजों से कार जो प्लांट्स होते हैं वो अपना खाना बनाते हैं, ठीक है। तो प्लांट्स के लीव्स में क्लोरोफिल एक पिगमेंट होता है जो कि फूड प्रिपरेशन के लिए तीन चीजों को लेता है। carbon dioxide कहाँ से, एटमॉस्फेयर से, वाटर ले लेगा रूट से, और सनलाइट जो है धूप सन से मिलती है। इन तीनों चीज़ों से वो अपना फूड प्रिपेयर करता है और हमें साथ में वो ऑक्सीजन देता है। इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, photosynthesis. तो अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं अबाउट greenhouse effect. तो greenhouse effect क्या होता है, आपका एटमॉस्फेयर है, इस एटमॉस्फेयर में हमें पता है क्या है, carbon dioxide है, ठीक है। वही carbon dioxide अगर मान लो क्या है, बहुत एक्सेस होने लग जाए, ठीक है, जैसे कि हमारी एक्टिविटी है, बर्निंग ज़्यादा हो रही है या ग्री ऐसा मतलब कि प्लांट्स नहीं है, तो उस केस में क्या होगा, carbon dioxide एक्सेस में हमारे एटमॉस्फेयर में पाया जाएगा, जिसके कारण क्या होगा, टेम्परेचर हमारा राइज होगा, हमारे एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर राइज होगा। वो टेम्परेचर राइज क्या करेगा, ग्लेशियर्स को मेल्ट कर देगा और वो सारा का सारा वाटर जो है वो लैंड एरिया पे आएगा, तो क्या होगा, लोग डूब जाएंगे, मर जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। तो अब हम देखते हैं कि carbon dioxide और अमोनिया आपस में क्या करते हैं, कैसा केमिकल रिएक्शन शो करते हैं। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं action on ammonia of carbon dioxide. तो यहाँ पे ये है अमोनिया NH3, और उसके साथ carbon dioxide रिएक्ट कर रहा है at certain temperature and 220 atmospheric pressure. तो उस पे क्या होता है, ये हमें प्रोवाइड करता है N H two C double O N H four, ठीक है। अब क्या है, ये क्या चीज बनाएगा, ये आगे जाके टूटेगा और ये हमें देगा यूरिया प्लस वाटर। तो यूरिया, जैसा कि हम जानते हैं कि आजकल हम प्लांट की ग्रोथ बढ़ाने के लिए फर्टिलाइजर का यूज करते हैं, तो यूरिया is a fertiliser. तो अमोनिया और carbon dioxide मिलके हमें प्रोवाइड करता है यूरिया, जो कि प्लांट की ग्रोथ के लिए एक इम्पॉर्टेंट फर्टिलाइजर है। तो अब हम बात करते हैं अबाउट carbon dioxide की प्रॉपर्टीज क्या है, ठीक है। तो प्रॉपर्टीज में क्या है कि उसका कलर क्या होता है ना, कैसी स्मेल करता है। तो पहली चीज वो कलरलेस है, ठीक है, वो हमें दिखेगा नहीं, अगर हमारे आसपास भी है, it is colourless, so not visible. Second है ऑर्डरलेस, हमें स्मेल भी नहीं आएगी, है ना, हमें पता भी नहीं लगेगा कि carbon dioxide हमारे आसपास है, it is odourless, ठीक है। सेकेंड है it is life supporting gas, ठीक है। तो जैसे कि हमने देखा है कि हमें carbon dioxide और क्या है सनलाइट से मिलके जो प्लांट्स है वो प्रिपेयर करते हैं अपना फूड। तो बेसिकली क्या है, फूड प्रिपेयर करा रहा है, यही फूड हम लोग खाते हैं, हम कंज्यूम करते हैं, एनिमल्स कंज्यूम करते हैं। तो बेसिकली ये क्या है, एक लाइफ सपोर्टिंग गैस होगा। थर्ड है not a poisonous gas, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि हमने इसे इनहेल कर दिया और हम मर जाए, ठीक है। तो it is not a poisonous gas. Fourth क्या है, कॉज सफोकेशन। अब ये सफोकेशन कैसे आ गया, अब आप ये सोचेंगे कि अभी तो मैंने बोला ये पॉइजनस गैस है ही नहीं और अभी मैं सफोकेशन की बात कर रही हूँ। सफोकेशन मैं क्यों बोल रही हूँ, मान लो कि आप एक रूम में बैठे हैं और वहां पे सिर्फ carbon dioxide की ही सप्लाई करते जाए करते जाए करते जाए, ठीक है, और साथ में ऑक्सीजन उधर हो ही ना, तो क्या होगा उस केस में वो इंसान को सफोकेट कर सकता है and it can lead to death. तो अब हम डिस्कस कर लेते हैं carbon dioxide की कुछ यूज। अब पहली चीज, हम कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह पीते हैं, सोडा वाटर पीते हैं, तो उसमें क्या होता है carbon dioxide, जैसे हमने पहले डिस्कस किया था। सेकेंड चीज है फायर एक्सटिंग्विशर। सेकेंड पर्पस है इसका फायर एक्सटिंग्विशिंग का। तो इसने क्या है, आग नहीं पकड़ती, इसका मतलब ये not a supporter of क्या है कंबस्शन, तो ये यूज किया जा सकता है इन फायर एक्सटिंग्विशर, मतलब आग को बुझाने में इसका हम यूज कर सकते हैं। तीसरी चीज़ है वॉशिंग सोडा की प्रिपरेशन। तो जो डिटर्जेंट हम यूज़ करते हैं और वो जो सर्फ वगैरह यूज़ करते हैं उसकी प्रिपरेशन में भी इसका बहुत बड़ा रोल है। फोर्थ पॉइंट है रेफ्रिजरेंट। अब रेफ्रिजरेंट का मतलब क्या है कि कई बार हमारे को कुछ अपने फूड प्रोडक्ट्स क्या है वो काफ़ी दिनों तक चाहिए होते हैं, तो उसको हम ठंडा रखने के लिए, रेफ्रिजरेट करके रखने के लिए फॉर अ लॉन्ग टाइम हम इसको यूज़ कर सकते हैं। फिफ्थ पॉइंट है as a dry ice. तो नाम है dry ice, तो आइस क्या होता है, अगर हम आइस रखेंगे तो गीला हो जाता है, तो वो गीला नहीं होगा, वो ड्राई है। तो बेसिकली क्या है कि जब हम आइस रखेंगे तो वो सीधा के सीधा लिक्विड फॉर्म में ना जाके क्या होगा, डायरेक्ट वेपर फॉर्म में चले जाता है। तो बेसिकली क्या है कि सॉलिड से डायरेक्टली क्या होगा, वो वेपर में चला गया, इसलिए हम इसको dry ice बोलते हैं। तो सॉलिड से डायरेक्ट वेपर फॉर्म में आने वाली चीज़ को हम dry ice, मतलब कि ये carbon dioxide की एक फॉर्म है। और ये कहाँ यूज़ होएगा, तुमने देखा होगा, आप लोगों ने देखा होगा कि फॉग वगैरह क्रिएट किए जाती है मूवीज़ में, कभी फॉग क्रिएट कर देते हैं, कभी नीचे क्रिएट कर देते हैं। तो वो क्या होता है, हमने डाल दिया dry ice और वो डायरेक्टली क्या है, वेपर कॉज कर देता है, वेपर बना देता है। तो वो फॉग क्रिएशन होता है मूवी में, उधर यूज़ किया जाता है। तो अब हम बात करते हैं इसके सिक्स्थ पॉइंट के बारे में कि ये artificial respiration में काम करता है। तो बेसिकली क्या है, जब कार्बन मोनोऑक्साइड कोई इनहेल कर लेता है तो वो क्या होता है, सफोकेट होने लगता है। तो उस केस में हम उसको artificial respiration देते हैं। artificial respiration का मतलब क्या है, it is a combination of 95% oxygen and 5% of carbon dioxide. तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन क्या है, उसको क्योर करने में हेल्प कर सकता है। तो basically it is used in artificial respiration. अब सेकेंड है, ये चीज क्या है, ठीक है, तो इस गैस को हम क्या बोलते हैं, ये है carbogen. तो carbogen is basically 95% oxygen और 5% carbon dioxide. तो हम बात करने जा रहे हैं इसके लास्ट पॉइंट की, क्या है, ये एक super critical carbon dioxide. Super critical carbon dioxide मतलब क्या है, अब क्या होता है कि जैसा कि मुझे पता है कि carbon dioxide एक गैस है, पर एक क्रिटिकल टेम्परेचर और प्रेशर के ऊपर वो क्या है, वो एक सॉल्वेंट की तरह बिहेव करता है, ठीक है। और ये सॉल्वेंट कैसा होता है, एक डेंस, डेंस सॉल्वेंट होता है। ये डेंस सॉल्वेंट हम कहाँ यूज करते हैं, जैसे कि क्या है, कॉफी बीन पे जब उस सॉल्वेंट को पास किया जाएगा तो वो सारा का सारा कैफीन एक्सट्रैक्ट कर लेगा, ठीक है। तो बेसिकली कॉफी बीन से कैफीन एक्सट्रैक्ट करने में ये एक सुपर क्रिटिकल carbon dioxide हमारा यूज आता है। सेकेंड चीज़ है, फ्लावर्स में क्या होता है, उसके अंदर परफ्यूम होता है। तो सॉल्वेंट जब हम उसमें से पास करेंगे फ्लावर में से, तो उसकी सारा का सारा जो स्मेल है, परफ्यूम है, वो एक्सट्रैक्ट कर लेगा। तो बेसिकली ये एक बहुत अच्छा सॉल्वेंट है जो कि एक्सट्रैक्शन ऑफ कैफीन में हमें मदद कर रहा है और परफ्यूम निकालने भी हमें हमारी मदद करता है। So that's all about carbon dioxide. I hope you like our lecture and thanks for watching our lecture. So do like, share and subscribe our Play Chemistry channel. Thank you.